देखो, हम लोगों ने अब तक पता है कितनी प्रोसेस पढ़ी? हम लोगों ने अब तक चार प्रोसेस पढ़ी। कौन सी पढ़ी? देखो, जो भूल गया हो उनको भी याद आ जाएगा, जो नहीं भूला है उनको भी याद आ जाएगा। देखो तो हम लोगों ने अब तक कितनी प्रोसेस पढ़ी? चार प्रोसेस पढ़ी, ठीक है? एक हमने पढ़ी just give me one minute एक हमने पढ़ी आइसोकोरिक, ठीक है? एक हमने पढ़ी आइसोबारिक, एक हमने पढ़ी आइसोथर्मल और एक हमने पढ़ी वो थी एडियाबैटिक। याद है आइसोकोरिक में क्या कांस्टेंट होता है? वॉल्यूम। आइसोबारिक में क्या कांस्टेंट होता है? प्रेशर। आइसोथर्मल में क्या कांस्टेंट होता है? टेम्परेचर, है ना? और लास्ट में एडियाबैटिक। तो यार एडियाबैटिक प्रोसेस में इन तीनों में से कुछ भी कांस्टेंट नहीं रहता। एडियाबैटिक प्रोसेस में डेल क्यू जीरो होता है, याद है? डेल क्यू मतलब हीट एक्सचेंज। तो एडियाबैटिक प्रोसेस वो है जिसमें ना तो कोई हीट अंदर जाती है ना बाहर आती है। और एक तो तुम्हें ये सब याद रखना है, और फिर तुम्हें याद रखना है कि आइसोकोरिक में जो वर्क डन होता है वो कितना होता है? Zero, work done zero. Isobaric में प्रेशर कितना है? Into final volume into initial volume. Isothermal में N R T log V two by V one, और एडियाबैटिक में अगर तुम भूल गए हो तो N R T two minus N R T one upon one minus gamma. ये सब हम लोगों ने पढ़ा हुआ है कि आइसोकोरिक में वॉल्यूम कांस्टेंट है, आइसोबारिक में प्रेशर, आइसोथर्मल में टेम्परेचर। एडियाबैटिक में कुछ भी कांस्टेंट नहीं होता, डेल क्यू जीरो होता है। वर्क डन की बात करें तो आइसोकोरिक में आपका वर्क डन जीरो है, क्योंकि आइसोकोरिक में ना तो वॉल्यूम बढ़ता है ना वॉल्यूम घटता है। आइसोबारिक में pressure into change in volume, isothermal में N R T log V two by V one और एडियाबैटिक में N R T two minus N R T one upon one minus gamma. तो ये सब मैं तुम्हें वर्क डन लिखवा चुका हूं। एक तो तुम्हें ये सब याद रखना है, है ना? और दूसरा, आइसोकोरिक प्रोसेस हो, आइसोबारिक हो, आइसोथर्मल हो या एडियाबैटिक हो, इन सब में एक इक्वेशन हमेशा काम आएगी। कौन सी? PV equal to nRT. कौन सी है ये? Ideal gas equation. लेकिन एडियाबैटिक में एक और इक्वेशन बहुत काम की है, वो है PV gamma equal to constant. याद है? P1 V1 gamma equal to P2 V2 gamma. और बाकी सब प्रोसेस में, चाहे आइसोकोरिक हो, चाहे आइसोबारिक हो, चाहे आइसोथर्मल हो, चाहे एडियाबैटिक हो, इन सब में ये इक्वेशन तुम्हें बहुत हेल्प करेगी। कौन सी? PV equal to nRT. ठीक है, इन सब में कोई डाउट है तो तुम एक बार मुझसे पूछ सकते हो कि सर इसमें ये डाउट है, एक बार वापस क्लियर कर दो। इन सब में कोई डाउट है तो पूछो, वरना मैं एक बहुत अच्छे टॉपिक पे जा रहा हूं, वो है साइक्लिक प्रोसेसेस या फिर मल्टीपल प्रोसेसेस। इसमें कोई डाउट है तो पूछो। हम लोगों ने ये सब डेरिवेशन कर लिए इन सब के, है ना? कोई डाउट है तो पूछो।
ओके, कोई डाउट नहीं है। देखो एक क्वेश्चन में लिख रहा हूँ, सब यहाँ पे समझो। देखो एक क्वेश्चन में यहाँ पे लिख रहा हूँ, वंश तूने जो फॉर्मूला लिखा है वंश, उसमें ना लॉग टेन होती है, फिजिक्स में मैं लॉग ई पे चलता हूँ, इसलिए मैं लिखता हूँ N R T log V two by V one, ना कि टू पॉइंट थ्री जीरो थ्री। अगर तुम टू पॉइंट थ्री जीरो थ्री लिख रहे हो मतलब आपकी लॉग टेन है, मैं लॉग ई पे चल रहा हूँ, है ना। अच्छा देखो अब यहाँ पे एक क्वेश्चन में लिख रहा हूँ, सब समझो इस क्वेश्चन को। A gas at pressure P and volume V, a gas at pressure P and volume V is increased, रुको, is made to, एक सेकंड ना, एक सेकंड जस्ट ये क्वेश्चन लिखते जाओ अपनी कॉपी में। A container, a container enclosing gas at pressure P and volume V is first expanded, is first expanded isothermally to twice its volume and then again isobarically and then again isobarically to twice its volume. Find final pressure and final volume. ठीक है, अब देखो, अब इस क्वेश्चन को तुम ध्यान से पढ़ो तो क्वेश्चन में क्या लिखा है, अब तुम पहले इस क्वेश्चन को समझो कि क्वेश्चन में क्या लिखा हुआ है। देखो पढ़ो एक बार, आप क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ो तुम्हें अपना समझ में आ जाएगा। देखो तो क्वेश्चन क्या बोलता है, a container enclosing gas at pressure P and volume V. तो मान लो कोई कंटेनर है, इसमें कोई गैस है जिसका प्रेशर पी है, वॉल्यूम we है। अगर आपको नंबर ऑफ मोल्स आर नहीं दे रखा तो एन कोमा आर लिखो, और मान लो कि इसका टेम्परेचर अभी कितना है, टी है ना। तो क्वेश्चन में क्या दे रखा है कि आपके पास एक कंटेनर है जिसमें कोई गैस है, उस गैस का प्रेशर है पी, वॉल्यूम है V, number of moles N है, गैस कांस्टेंट आर है, टेम्परेचर टी है। Is first expanded isothermally to twice its volume. तो पहले हमने क्या किया, आइसोथर्मली इसका वॉल्यूम डबल कर दिया। तो एक बात तो पक्की है कि वॉल्यूम कितना हो जाएगा, टू we हो जाएगा। पहले टेम्परेचर टी था तो बाद में भी टेम्परेचर कितना रहेगा, टी रहेगा। क्यों? क्योंकि आइसोथर्मल है, नंबर ऑफ मोल्स एन है, गैस कांस्टेंट आर है। क्योंकि कंटेनर बंद है तो एन तो चेंज हो नहीं सकता, आर चेंज हो नहीं सकता। लेकिन अब फाइनल प्रेशर क्या होगा, देखो कैसे निकालते हैं। अब तुम देखना कैसे निकालते हैं। तो जब ये प्रोसेस चालू हुई थी तब आइडियल गैस इक्वेशन लिखो, तो PV equal to N R T. और जब ये प्रोसेस खत्म हुई तो मान लो कि तब प्रेशर पी डैश था, तो आइडियल गैस इक्वेशन लिखो P dash into two V equal to N R T क्योंकि एन उतना ही रहा आर उतना ही रहा टी उतना ही रहा। दोनों को डिवाइड करो तो एन आर टी से एन आर टी गया वी से वी गया। तो आपका क्या आया? P equal to two P dash आया तो पी डैश कितना आया? पी बाई टू इसका मतलब अब आपका प्रेशर कितना हो गया? अब प्रेशर हो गया पी बाई टू ठीक है? अब पढ़ो। And then again isobarically to twice twice its volume मैंने वापस एक्सपांशन किया, लेकिन अब मैंने क्या किया? आइसोबारिकली मैंने क्या कांस्टेंट रखा? प्रेशर कांस्टेंट रखा। तो अब तुम ध्यान से देखना। अब अगर आपने आइसोबारिकली एक्सपांड किया तो प्रेशर P by two है तो प्रेशर की जगह लोगो P by two लेकिन आपने क्या किया? ट्वाइस इट्स वॉल्यूम वापस वॉल्यूम डबल कर दी। तो टू we थी, आपने कितना कर दिया? Four V number of moles N है गैस कांस्टेंट are है। मान लो अब आपका टेम्परेचर टी डैश है तो अब टी डैश कैसे निकालेंगे देखो। जब ये प्रोसेस चालू हुई तो आइडियल गैस इक्वेशन लिखो तो P by two into two V P V equal to NRT होता है इक्वल टू एन आर टी और जब ये प्रोसेस खत्म हुई तो इक्वेशन लिखो P by two into four V equal to N R T dash यही होगा? यही होगा, दोनों को डिवाइड करो, देखो क्या आएगा। एन आर से एन आर गया पी बाई टू से पी बाई टू गया वी से वी गया तो आपका टी डैश कितना आएगा चेक करो। तो टू टी डैश किसके बराबर है? फोर टी के तो टी डैश कितना हो गया? टू टी ये आपका आंसर है। इस तरीके से निकालते हैं, है ना? अब तुम ध्यान से देखो। तो वापस हर्ष, हिमांग, देखो वापस इस क्वेश्चन को ध्यान से सुनो। तो क्वेश्चन क्या है पढ़ो। A container enclosing gas at pressure P and volume V is first expanded isothermally to twice its volume. तो एक कंटेनर है जिसके अंदर प्रेशर P है, वॉल्यूम V है और मान लो टेम्परेचर T है। पहले हमने क्या किया? आइसोथर्मल वॉल्यूम डबल करी। तो आइसोथर्मल मतलब टेम्परेचर उतना ही रहेगा, तो पहले T था तो बाद में भी T है। लेकिन twice its volume, volume double कर दी, तो पहले वॉल्यूम V था, मैंने कितना वॉल्यूम किया? डबल। देखो N और R तो हमेशा सेम रहते हैं, तो उनको मैंने सेम रखा। तो अब अब आपका फाइनल प्रेशर क्या होगा, कैसे निकालते हैं? तो जब ये प्रोसेस चालू हुई तब आइडियल गैस इक्वेशन लिखो, जब ये प्रोसेस खत्म हुई तो आइडियल गैस इक्वेशन लिखो। तो इससे तुम्हें प्रेशर कितना मिल गया? पी बाई टू। तो आपका नया प्रेशर कितना हो गया? पी बाई टू। फिर आपने क्या किया? Again isobarically to twice its volume, आपने फिर अब कौन सा एक्सपेंशन किया? आइसोबारिक, और वॉल्यूम डबल कर दी। तो टू we थी, आपने कितनी कर दी? फोर we. अब आपका आइसोबारिक है, मतलब पहले प्रेशर पी बाई टू था तो बाद में भी कितना रहेगा? पी बाई टू ही रहेगा, लेकिन टेम्परेचर तो चेंज हो सकता है, वो कैसे निकालेंगे? तो जब प्रोसेस चालू हुई तो इक्वेशन लिखो, जब खत्म हुई तो इक्वेशन लिखो, दोनों को डिवाइड करो, ये आपका आंसर आ गया।
देखो, तुम्हें डाउट है, अपन एक क्वेश्चन और करते हैं। अपन एक क्वेश्चन और करते हैं, सब ध्यान से समझना। मान लो कि कोई कंटेनर है, उसका प्रेशर है पी वॉल्यूम है वी टेम्परेचर है टी ध्यान से देखो, मैं लिख रहा हूँ, पहले मैंने आइसोबारिक एक्सपांशन किया ट्वाइस इट्स वॉल्यूम करके। क्या किया मैंने? आइसोबारिक और वॉल्यूम ट्वाइस कर दी। तो आपको बताना है कि नया प्रेशर, नया वॉल्यूम, नया टेम्परेचर क्या होगा। फिर मैंने क्या किया, ध्यान से देखना। फिर मैंने आइसोकोरिक प्रोसेस करी। क्या करी? आइसोकोरिक प्रोसेस। और मैंने टेम्परेचर को डबल किया, टेम्परेचर को डबल कर दिया। तो अब आपको बताना है कि फाइनल प्रेशर क्या होगा, फाइनल वॉल्यूम क्या होगा और फाइनल टेम्परेचर क्या होगा। देखो मेरे साथ साथ चलो, तुम्हें अपना समझ में आ जाएगा। देखो सबसे पहले देखो पीवीटी था, तो एक बार आप आइडियल गैस इक्वेशन लिखो, PV equal to nRT, ठीक है। आइसोबारिक प्रोसेस करी, मतलब एक बात तो पक्की है कि बाद में प्रेशर कितना होने वाला है, P twice its volume, volume कितनी हो जाएगी टू we, पर टेम्परेचर तो नहीं पता, तो टी डैश लिख दो। अब यहाँ पे आइडियल गैस इक्वेशन लिखो, प्रेशर इंटू वॉल्यूम कितना है two V equal to N R T dash, और ये इक्वेशन वन है, ये इक्वेशन टू है, इन दोनों को डिवाइड करो कितना आएगा, तो P V equal to N R T, और नीचे डिवाइड किससे करो, डिवाइड करो P two V equal to N R T dash, N R से एन आर गया, पी से पी गया, वी से वी गया, तो आपका टी डैश किसके बराबर आया, टू टी के बराबर। देखो टी डैश उधर जाएगा, टू उधर जाएगा, तो आपका नया टेम्परेचर कितना आया, तो टी डैश की जगह आप क्या लिख सकते हो, टू टी। ठीक है, अब पढ़ो। अब आपने आइसोकोरिक, आइसोकोरिक प्रोसेस का मतलब क्या कांस्टेंट होता है, वॉल्यूम, तो वॉल्यूम को ऐसा कैसा लिख दो टू we, और टेम्परेचर डबल कर दिया, तो पहले कितना था टू टी, अब टेम्परेचर कितना हो गया फोर टी। तो अब आपको बताना है कि नया प्रेशर कितना होगा, तो अब आपको बताना है कि पी डैश कितना होगा। तो एक बार यहाँ पे इक्वेशन लिखो, तो प्रेशर कितना है पी डैश, वॉल्यूम कितना है टू we, equal to किसके बराबर आ जाएगा एन आर फोर टी। तो ये आपकी इक्वेशन नंबर थ्री। तो थ्री को वन से डिवाइड कर सकते हो, कोई फर्क नहीं करता, थ्री को टू से भी डिवाइड कर सकते हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। तो अपन जैसे मान लो इसको वन से डिवाइड करते हैं तो कितना आएगा, देखो P dash into two V equal to four N R T, और नीचे क्या आ जाएगा पी वी, और इधर क्या आ जाएगा एन आर टी। तो एन आर टी से एन आर टी गया, वी से वी गया, तो आपका पी डैश किसके बराबर आया, आपका देखो टू टू जा फोर हो गया, तो पी डैश किसके बराबर आया, आपका बराबर आया टू पी के। तो आपका नया प्रेशर कितना आ गया, पी डैश आ गया आपका टू पी। इस तरीके से करते हैं। अब भी तुम्हें डाउट है तो मुझे रोको और पूछो कि तुम्हें कहां पे डाउट आ रहा है। आइसोबारिक मैं तुम्हें पढ़ा चुका हूं, आइसोकोरिक पढ़ा चुका हूं, आइसोथर्मल पढ़ा चुका हूं, आइडियल गैस इक्वेशन कैसे लिखते हैं वो तुम्हें बता चुका हूं। आपको क्या करना है, हर स्टेप पे आइडियल गैस इक्वेशन लिखनी है, और कोई वेरिएबल नहीं पता है तो तीन को दो से डिवाइड कर सकते हो, तीन से एक से भी डिवाइड कर सकते हो। कोई डाउट है इसमें तो पूछो। हर्ष कोई डाउट है तो पूछो।
नो सर
पक्का कोई डाउट नहीं है?
नहीं सर आ गया ये वाला।
देखो, अब तुम एक चीज़ समझो। हिमांक, कोई डाउट है तो पूछो। वंश, ऋषिता, हेतल डाउट है तो पूछो यार। क्योंकि देखो, मेरे को तो आता है टॉपिक तो तुम्हें नहीं आता तो तुम्हें पूछना पड़ेगा। देखो, अब अगर मैं तुम्हें पूछूँ कि बताओ टोटल वर्क कितना हुआ? अब अगर मान लो मैं तुम्हें पूछूँ कि टोटल वर्क कितना हुआ, देखो, एक तो आपका आइसोबारिक प्रोसेस में मान लो वर्क हुआ डब्ल्यू वन आइसोकोरिक में मान लो वर्क हुआ डब्ल्यू टू तो आपका टोटल वर्क कितना होगा? W one plus W two ठीक है? देखो कैसे निकालते हैं। याद है आइसोबारिक में वर्क कितना होता है? भूल तो नहीं गए? देखो आइसोबारिक में वर्क कितना होता है? Pressure into final volume minus initial volume तो ध्यान से देखो तो आपका पहला प्रोसेस आइसोबारिक है तो W1 कितना होगा? प्रेशर कितना है? P और देखो, बाद में वॉल्यूम कितना है? टू we पहले कितना है वी तो ब्रैकेट में आएगा two V minus V plus W two लेकिन सेकंड प्रोसेस आइसोकॉरिक है, उसमें वर्क कितना होता है? ज़ीरो तो आपका टोटल वर्क कितना हुआ? पीवी इस तरीके से निकालते हैं। किसी को कोई डाउट है इसमें तो आप पूछ सकते हो। किसी को कोई भी डाउट है तो पूछ सकते हो। ओके कोई डाउट नहीं है तो बस एक लास्ट क्वेश्चन हम लोग और करते हैं। तुम लोग मेरे साथ साथ करोगे, है ना? तुम नहीं सीख पाओगे इन सब चीज़ों को। सपोज़ करो कि ये एक कंटेनर है, इसमें प्रेशर पी है, वॉल्यूम we है, टेम्परेचर टी है, ठीक है? मैंने पहले इसमें क्या किया, मैंने एक आइसोथर्मल प्रोसेस करी। क्या करी? आइसोथर्मल। और मैंने क्या किया, वॉल्यूम को डबल कर दिया, वी को कर दिया टू we, ठीक है? तो अब आपको बताना है कि अब आपका प्रेशर कितना होगा, वॉल्यूम कितना होगा, टेम्परेचर क्या होगा। फिर मैंने क्या किया, फिर मैंने एक आइसोबारिक प्रोसेस करी, है ना, और मैंने वॉल्यूम को वापस क्या कर दिया, मैंने वॉल्यूम को वापस क्या कर दिया, डबल कर दिया, ठीक है। तो अब आपको बताना है कि प्रेशर क्या होगा, वॉल्यूम क्या होगा, टेम्परेचर क्या होगा। और फिर मैंने क्या किया, फिर मैंने एक आइसोकोरिक प्रोसेस करी। क्या करी? आइसोकोरिक प्रोसेस करी। और मैंने क्या किया, मैंने टेम्परेचर को डबल कर दिया, टेम्परेचर डबल। तो आपको बताना है कि फाइनली पीवीटी की वैल्यू क्या होगी, और सारे आंसर पीवीटी में ही आएँगे। और आपको एक और चीज बतानी है कि टोटल वर्क डन कितना हुआ। देखो अब इस क्वेश्चन को मैं कैसे करता हूं, अब तुम समझना। देखो प्रेशर पी था, वॉल्यूम we था, टेम्परेचर टी था, आइसोथर्मल है, आइसोथर्मल है तो तुम्हें एक चीज तो सोचने की जरूरत है ही नहीं। आइसोथर्मल में क्या कांस्टेंट होता है? टेम्परेचर। तो एक बात तो पता है कि टेम्परेचर टी रहेगा। वॉल्यूम टू we कर दी तो एक और बात पक्का है कि पहले वॉल्यूम we थी, अब कितनी होगी? टू we. बस प्रेशर ही तो नहीं है। तो एक बार यहाँ पे आइडियल गैस इक्वेशन लिखो, PV equal to N R T. एक बार इसके नीचे लिखो, मान लो प्रेशर कितना है, पी डैश, तो आप कितना लिख सकते हो, P dash into two V equal to N R T और ये इक्वेशन वन है, ये इक्वेशन टू है। दोनों को डिवाइड करो, देखो कितना आता है। तो P dash into two V equal to N R T और नीचे क्या आ जाएगा? पी वी और यहाँ पे आ जाएगा N R T N R T से एन आर टी गया वी से वी गया तो आपका पी डैश किसके बराबर आ जाएगा? पी बाय टू के। चेक करो, ये पी ऊपर जाएगा टू नीचे आएगा तो पी डैश की जगह आप क्या लिख सकते हो? यहाँ लिख सकते हो पी बाय टू। आया समझ में? अब पढ़ो, अब आइसोबारिक प्रोसेस है। आप मुझे बताओ आइसोबारिक में क्या कांस्टेंट रहता है? प्रेशर रहता है, तो प्रेशर तो पक्का उतना ही रहेगा पी बाय टू। और हमने वॉल्यूम वापस डबल करी, टू we था तो वॉल्यूम कितना हो गया? फोर we. अब नया टेम्परेचर क्या है? तो मान लो नया टेम्परेचर टी डैश है, तो यहाँ पे आइडियल गैस इक्वेशन लिखो। इसके लिए आइडियल गैस इक्वेशन क्या आएगा? देखो प्रेशर कितना है पी बाय टू, वॉल्यूम कितना है four V equal to N R T dash, और डिवाइड कर दो पहली से, तो ये तो आपका वैसे ही डी हो जाएगा और नीचे आ जाएगा पहली इक्वेशन, तो P V equal to N R T, तो आपका एन आर से एन आर गया, पी वी से पी वी गया, तो आपका टी डैश किसके बराबर आ गया? टू टी के। चेक करो, टी ऊपर जाएगा तो आपका नया टेम्परेचर कितना आया? टू टी आया। ठीक है, अब तीसरा, अब आइसोकोरिक प्रोसेस है। आइसोकोरिक में तो यार वॉल्यूम उतना ही रहता है, तो वॉल्यूम तो फोर we रहा, टेम्परेचर डबल कर दिया तो ये हो गया तुम्हारा फोर टी। और अब प्रेशर कितना होगा? देखो तुम खुद सोचना, आइसोकोरिक प्रोसेस है मतलब वॉल्यूम कांस्टेंट है, टेम्परेचर डबल हुआ तो आपका प्रेशर भी डबल हो जाएगा, तो नया प्रेशर आपका पी आएगा, तुम करके देखना। तो ये आपका फाइनल आंसर है पी, फोर we और फोर टी। ठीक है, अब मैं पूछूं कि बताओ यहाँ पे टोटल वर्क डन कितना हुआ। देखो पहली वाली आइसोथर्मल प्रोसेस थी, तो आइसोथर्मल प्रोसेस में वर्क डन कितना होता है? N R T log V two upon V one, मतलब फाइनल वॉल्यूम टू we है, इनिशियल we है, तो ये कितना बचेगा? टू प्लस दूसरी प्रोसेस आइसोबारिक है, इसमें वर्क कितना होता है? प्रेशर कितना है? पी बाई टू, चेक करो प्रेशर कितना है? पी बाई टू, और ब्रैकेट में क्या आएगा? चेंज इन वॉल्यूम, तो फाइनल वॉल्यूम फोर we है, इनिशियल टू we है, तो four V minus two V plus तीसरी आइसोकोरिक है, उसमें वर्क कितना होता है? जीरो। ये आपका आंसर है। तो इस तरीके से इन क्वेश्चंस को सॉल्व किया जाता है। ये टफ होते हैं, ट्रिकी होते हैं, लेकिन दिमाग लगाओगे तो तुम्हें समझ में आ जाएगा। और कोई डाउट है तो पूछो। इसमें एडियाबैटिक प्रोसेस भी होता है, हाँ पूछो हर्ष।
सर सर वो आइसोकोरिक वाला एक बार वापस एक्सप्लेन करो ना जो लास्ट वाला था।
देख आइसोकोरिक में हर्ष तेरा वॉल्यूम कांस्टेंट रहता है, ठीक है, तो आइसोकोरिक में अगर वॉल्यूम कांस्टेंट रहता है तो पहले कितना था? फोर we, तो बाद में भी फोर we रहेगा, वॉल्यूम तो उतना ही रहेगा। और मैं बोल रहा हूँ कि टेम्परेचर डबल कर दिया, तो पहले टू टी था तो अब टेम्परेचर कितना हो गया? फोर टी हो गया। तो बस तू यहाँ पे आइडियल गैस इक्वेशन लिख, यहाँ पे लिख, दोनों को डिवाइड करते को अपने आप समझ में आ जाएगा। क्योंकि आइसोकोरिक में तेरा P directly proportional to T होता है, तो टी अगर डबल होगा ना तो पी भी डबल हो जाएगा। तो पहले पी थे, पहले प्रेशर कितना था? पी बाई टू, तो वो डबल होके कितना बच जाएगा? पी बच जाएगा।
Okay sir got it.
ठीक है? तो अब देखो, एक तो क्वेश्चन इस तरीके से आते हैं, या फिर एग्ज़ाम में मान लो क्वेश्चन आ जाए ऐसा कि आपको एक प्रेशर और वॉल्यूम का कर्व दे रखा है पीवी का, और तुम्हें पूछा जाए कि पहले मैंने एक आइसोबारिक प्रोसेस करी, देखो, ये आइसोबारिक का ग्राफ है अगर तुम्हें नहीं पता हो तो क्योंकि आइसोबारिक में आपका प्रेशर क्या रहता है कांस्टेंट। और फिर मान लो तुम्हें बोला जाए कि यार पहले तो क्या था कि पहले आपका प्रेशर कांस्टेंट था और बाद में मान लो कि हमने कोई ऐसी प्रोसेस करी, तो अगर ये स्ट्रेट लाइन है तो ये कोई कोई प्रोसेस का नाम नहीं होता, मान लो इस तरीके से प्रोसेस करी, तो बताओ कि वन है, ये पॉइंट नंबर टू है, ये पॉइंट नंबर थ्री है, बताओ टोटल वर्क कितना हुआ। तो आपको क्या करना है, आपको ये वाला एरिया निकालना है, ये वाला। तो याद रखना एग्ज़ाम में अगर कोई ऐसा ग्राफ आता है तो एरिया कैसे, तो वर्क कैसे निकालते हैं, work is area under PV curve, work is area under PV curve. तो ये तो एक ट्रेपिजियम है, देखो इधर एक रेक्टेंगल है, बस इसको ऐड कर देना, ठीक है। और मान लो कि तुम्हारे एग्ज़ाम में अब अब इसको सुनना, इस टॉपिक को बोलते हैं हम साइक्लिक प्रोसेस। मान लो कि आपके एग्ज़ाम में ऐसा क्वेश्चन है कि आपको एक पीवी कर्व ऐसा दे रखा है इस तरीके का, तो ये पॉइंट वन, ये पॉइंट टू, ये पॉइंट थ्री, ये पॉइंट फोर। तो पहले वन से टू पे गए, टू से थ्री पे गए, थ्री से फोर पे गए, फोर से वन पे आए। अब अगर मैं तुम्हें पूछूँ कि बताओ इसमें वर्क कितना होगा, तो साइक्लिक प्रोसेस पता है कौन सी होती है, जिस पॉइंट से आप चालू हुए आप घूम के वापस उसी पॉइंट पे आ गए। साइक्लिक प्रोसेस में वर्क ये वाला निकाला जाता है, ये वाला मतलब ये जो साइकिल बनी है ना, इसके अंदर कितना एरिया है, आपको नीचे वाला अब नहीं लेना है, है ना। साइकिल बन गई मतलब आपको कौन सा एरिया लेना है, अंदर वाला एरिया लेना है, है ना। तो तुम ध्यान से देखो, यहाँ पे वन से लेके टू जो है, ध्यान से देखो, ये आपकी कौन सी प्रोसेस है, आइसोबारिक, क्योंकि इसमें क्या कांस्टेंट है, प्रेशर। ध्यान से देखो टू से लेके थ्री है, देखो टू से लेके थ्री में आपका वॉल्यूम कांस्टेंट है, तो ये कौन सा प्रोसेस है, आइसोकोरिक। तुम्हें ये चीज तो पता है ना कि वॉल्यूम कैसे कांस्टेंट है, क्योंकि टू से लेके थ्री में ग्राफ ऐसा है, तो ग्राफ ऐसा है मतलब वॉल्यूम ना तो बढ़ रही है ना घट रही है, तो आइसोकोरिक है। ध्यान से देखो थ्री से लेके फोर वापस कौन सा है, आइसोबारिक। लेकिन तुम ध्यान से देखो वन से लेके टू में आपका वॉल्यूम बढ़ रहा है, तो ये आइसोबारिक एक्सपांशन है। थ्री से लेके फोर में आपका वॉल्यूम घट रहा है, तो ये आइसोबारिक कंप्रेशन है। और फोर से लेके वन वापस आपकी कौन सी प्रोसेस है, आइसोकोरिक। तो अगर तुम इन चारों को इंडिविजुअल निकाल के ऐड करोगे ना, तो भी आपका आंसर वही आएगा जो ये एरिया है। तो साइक्लिक प्रोसेस में वर्क कैसे निकालते हैं, ये अंदर वाला एरिया आपका वर्क होता है, जो ये एरिया इंक्लोज होता है ना अंदर वाला, ये होता है आपका वर्क। इस तरीके से निकाला जाता है।
कोई डाउट है इसमें तो पूछो। ओके, कोई डाउट नहीं है। देखो अब आप मुझे बताओ कि यहाँ पे आपका वर्क कितना होगा। सपोज करो कि एक साइक्लिक प्रोसेस है, पी दे रखा है, वी दे रखा है। ये मान लो कि यहाँ पे आपका वॉल्यूम we one है, यहाँ पे आपका वॉल्यूम we to है, यहाँ पे आपका प्रेशर पी वन है, यहाँ पे आपका प्रेशर पी टू है। तो आपको बताना है कि इस प्रोसेस में मान लो ये पॉइंट वन है, ये पॉइंट टू है, ये पॉइंट थ्री है, तो आपको बताना है कि इस प्रोसेस में कितना वर्क हुआ। लगाओ दिमाग, यहाँ पे ट्रायंगल बन रहा है, तो मैंने क्या बोला, साइक्लिक प्रोसेस में वर्क कैसे निकालते हैं, आपको ये अंदर वाला एरिया कैलकुलेट करना है। तो क्या होता है ट्रायंगल का area, half into base into height. Check करो, हाफ इंटू बेस कितना है ये, तो यहाँ से लेके यहाँ तक तो आपका क्या है we to, यहाँ से लेके यहाँ तक क्या है we one, तो ये कितना बचा V two minus V one. Similarly यहाँ से लेके ऊपर तक कितना है पी टू, यहाँ से लेके यहाँ तक कितना है पी वन, तो ये कितना बचा P two minus T one, P one. तो एरिया क्या हो जाएगा half into base into height, तो बेस कितना है V two minus V one, height कितना है पी टू माइनस पी वन। ये आ गया आपका वर्क। आया तुम्हें समझ में ऐसे क्वेश्चन कैसे किए जाते हैं? तो अगर साइक्लिक प्रोसेस है तो साइक्लिक प्रोसेस में आप वर्क डन कैसे निकालते हैं, हम लोग इस तरीके से निकालते हैं। कोई डाउट है तो पूछो। हर्ष कोई डाउट है, प्रवीर कोई डाउट है, आशीष, हाँ, हाँ पूछो।
सर, सर पिछला वाला ग्राफ एक बार वापस समझा सकते हो?
हाँ ये वाला ग्राफ देख, क्या डाउट है इसमें पूछ।
सर फोर टू वन क्या है?
आइसोकोरिक है ना, फोर टू वन। देख हर्ष, फोर से लेके वन तक तू आएगा, फोर से लेके वन तक, तो क्या तू इधर गया क्या नहीं, क्या इधर गया क्या नहीं, तो ना तो तूने एक्सपांशन किया ना तूने कंप्रेशन किया, तो जितना वॉल्यूम था उतना ही रहा। तो ये तेरा कौन सा ग्राफ आ गया आइसोकोरिक का। जैसे मैं, मैं तुम्हें एक और एग्जांपल देता हूँ। सपोज करो कि मैं तुम्हें पूछता हूँ कि तुम्हारा ग्राफ ऐसा है, ये पी है, ये वी है, मान लो ऐसा, और तुम्हें देता हूँ ऐसा, और मान लो एग्जाम में, मान लो तुम एग्जाम देने जा रहे हो, तुम्हें इस तरीके का ग्राफ मिला, point one, point two, point three. तो पहले वन से टू गए, टू से थ्री गए, थ्री से वन आए। तो कोई तुम्हें पूछे कि बताओ वन से टू कौन सी प्रोसेस है, टू से थ्री कौन सी प्रोसेस है, और थ्री से वन कौन सी प्रोसेस है। अगर मान लो एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन आता है तो देखो मैं तुम्हें ग्राफ इंडिविजुअली बनवाए थे, ध्यान से देखो, जब आप वन से लेके टू तक जा रहे हो ना, ध्यान से देखो, जब आप वन से लेके टू तक जा रहे हो तो आपकी वॉल्यूम ना तो घटी ना वॉल्यूम बढ़ी। तो वन से लेके टू कौन सा हो गया, आइसोकोरिक। टू से लेके थ्री, अगर तुम भूल गए हो तो मैं ये तुम्हें याद दिला दूँ कि अगर आपका पीवी कर्व कर्व ऐसा होता है, मतलब स्ट्रेट लाइन नहीं ऐसा कर्व है, तो ये होता है आइसोथर्मल, और अगर ऐसा खड़ा ग्राफ है तो ये होता है एडियाबैटिक। तो यहाँ पे आपका ग्राफ कैसा है इस तरीके से, तो टू से थ्री कौन सा है? आइसोथर्मल। और फिर थ्री से वन, ध्यान से देखो जब आप थ्री से वन आ रहे हो तो आपका प्रेशर का वैल्यू कांस्टेंट है, ना तो प्रेशर बढ़ रहा है ना घट रहा है। तो तीसरा कौन सा प्रेशर प्रोसेस हो गया? Isobaric.
Okay sir now understood.
ठीक है, तो यहाँ पे वर्क पूछो तो ये वाला आया समझ में कि नहीं समझ में आया?
Yes sir समझ में आया।
क्लियर हुआ? किसी को डाउट है इसमें तो पूछो, कोई डाउट है इसमें तो पूछो। ठीक है, कोई डाउट नहीं है तो अगर तुम्हें एक चीज नहीं पता हो, देखो लास्ट क्लास में मैंने पढ़ाया था कि एक इंटरनल एनर्जी का फॉर्मूला क्या होता है, N by two F R T. तो तुम ध्यान से देखो, आपकी जो इंटरनल एनर्जी है वो किस पर डिपेंड करती है? टेम्परेचर पे। U directly proportional to T. तो अगर मैं तुम्हें पूछूँ कि एक साइक्लिक प्रोसेस है, अगर मैं आपको पूछूँ कि एक साइक्लिक प्रोसेस है, तो मान लो आप वन से चालू हुए, फिर टू पे गए, फिर थ्री पे गए, फिर फोर पे गए। आप खुद मुझे बताओ, पहले आप वन से टू गए, फिर टू से थ्री गए, फिर थ्री से फोर गए और फिर फोर से वन आए। तो आप खुद मुझे बताओ, सोचो, पहले आपका टेम्परेचर टी वन था, आप घूम के वापस वहीं पे आ गए, तो फाइनली भी आपका टेम्परेचर कितना है टी वन, तो चेंज इन इंटरनल एनर्जी कितना हो गया? जीरो। तो लिखो अपनी कॉपी में, in a cyclic process, in a cyclic process change in internal energy is zero, change in internal energy is zero. क्यों? क्योंकि जितनी पहले थी बाद में भी उतनी थी, तो चेंज कितना हुआ? कोई चेंज नहीं हुआ। तो in a cyclic process change in internal energy zero, क्योंकि यू आपका किस पर डिपेंड करता है? टेम्परेचर पे। आपका पहले जितना टेम्परेचर था, आप घूम घुमा के वापस वहीं पे आ गए। वहीं पे आने का मतलब क्या है कि पॉइंट नंबर वन पे मान लो प्रेशर पी वन था, वॉल्यूम we one था, टेम्परेचर टी वन था, आपने बहुत कुछ चेंज किया लेकिन घूम के वापस वहीं पे आ गए। तो जितना टेम्परेचर चालू होने से पहले था उतना ही बाद में, तो मतलब आपका यू तो पहले जितना था बाद में ही उतना ही है, तो डेल you कितना हो गया? जीरो। तो इस लाइन को याद रखना, ये कई बार एमसीक्यू में पूछा जाता है कि in a cyclic process change in internal energy is what is equal to zero. लिख लो इसको अपनी कॉपी में। एक साइक्लिक प्रोसेस में चेंज इन इंटरनल एनर्जी क्या होता है? जीरो, क्योंकि आप जहाँ से निकले थे आप घूम के वापस वहीं पे आ गए। आया तुम्हें समझ में कि नहीं समझ में आया? कोई डाउट है तो पूछो इसमें प्लीज यार।
क्लियर।
क्लियर है? ओके अच्छा अब लिखो अपनी कॉपी में Variables in thermodynamics. तो थर्मोडायनेमिक्स में दो तरीके के वेरिएबल होते हैं, एक होते हैं इंटेंसिव वेरिएबल, एक होते हैं एक्सटेंसिव वेरिएबल। एक्सटेंसिव कौन से होते हैं? Depends on size of system. तो एक्सटेंसिव वेरिएबल वो होते हैं जो सिस्टम के साइज पे डिपेंड करते हैं। Intensive doesn't depend, doesn't depend on size. अब मैं तुम्हें इसका मतलब समझाता हूं कि इसका मतलब क्या है, मतलब ये जो पढ़ा रहा हूं ये क्या मतलब है इसका। तो टॉपिक लिखो, थर्मोडायनेमिक्स में दो तरीके के वेरिएबल होते हैं, एक होता है इंटेंसिव वेरिएबल, एक होते हैं एक्सटेंसिव वेरिएबल। एक्सटेंसिव वो होते हैं जो साइज पे डिपेंड करते हैं, इंटेंसिव वो होते हैं जो साइज पे डिपेंड नहीं करते, है ना। अब कैसे पता करते देखो, तो जैसे अगर मैं तुम्हें पूछूं कि ये एक सिस्टम है, इस सिस्टम का मास है एम, तो बताओ आधे सिस्टम का मास कितना होगा? तो आप क्या बोलोगे सर आधे सिस्टम का मास होगा एम बाय टू। तो एम बाय टू हुआ, देखो आपका मास आधा हो गया, तो मास कौन सा वेरिएबल हो गया? एक्सटेंसिव, क्योंकि मास किस पर डिपेंड कर रहा है? साइज पे। से मैं बोलूं कि बताओ यार इस पूरे कंटेनर का वॉल्यूम we है, तो बताओ आधे का कितना है? तो आप बोलोगे सर पूरे का वी है तो आधे का we by two ही होगा ना, तो मतलब वॉल्यूम भी क्या हो गया? एक्सटेंसिव। ठीक है, मान लो कि इस कंटेनर में नंबर ऑफ मोल्स एन है, तो आप मुझे बताओ पूरे में नंबर ऑफ मोल्स एन है, मतलब एक गैस है वो पूरे कंटेनर में फैली हुई है, तो बताओ आधे कंटेनर में कितने मोल्स होंगे? आधी गैस होगी, मान लो इसके अंदर, इसके अंदर 20 ग्राम हीलियम गैस है, तो 10 ग्राम इधर 10 ग्राम इधर, तो आधी इधर हुई, तो आपका नंबर ऑफ मोल्स भी क्या हो गया? एक्सटेंसिव वेरिएबल हो गया। हुआ कि नहीं हुआ? और आपका इंटरनल एनर्जी का फॉर्मूला क्या होता है? N by two F R T. तो आपका नंबर ऑफ मोल किस पर डिपेंड करता है? आपका एन एक्सटेंसिव है तो आपका इंटरनल एनर्जी भी क्या हो गया? आपका इंटरनल एनर्जी भी क्या हो गया? एक्सटेंसिव वेरिएबल हो गया। आया तुम्हें समझ में कि कैसे पता पड़ता है कि कौन से एक्सटेंसिव है कौन से इंटेंसिव है? अब अपन बात करते हैं इंटेंसिव की। किसकी? इंटेंसिव की। तो तुम मुझे एक बात बताओ, मान लो कि अभी तुम जिस रूम में बैठे हो ये तुम्हारा रूम है, ठीक है, मान लो अभी रूम में टेम्परेचर 30 डिग्री है। अब मान लो कि तुम रूम में एक पर्दा लगा दो, अभी तुम जहाँ बैठे हो पर्दा लगा दो, तो पर्दा लगाने पे क्या टेम्परेचर चेंज होगा क्या? इधर भी 30 डिग्री होगा, इधर भी 30 डिग्री होगा, आपने सिर्फ पर्दा लगाया है, तो रूम की साइज चेंज करने से रूम के अंदर का टेम्परेचर चेंज नहीं होगा, तो आपका टेम्परेचर क्या हो गया? आपका टेम्परेचर हो गया इंटेंसिव वेरिएबल। उसी तरीके से आपकी जो डेंसिटी है, डेंसिटी भी क्या हो जाएगा आपका? इंटेंसिव वेरिएबल। इसका मतलब क्या है? जैसे एक बड़ा लोहे का पीस है और एक छोटा सा लोहे का टुकड़ा है। हाँ मैं मानता हूँ दोनों का मास अलग है, दोनों का वॉल्यूम अलग है, लेकिन दोनों की डेंसिटी क्या होगी? सेम होगी। तो डेंसिटी भी इंटेंसिव है, टेम्परेचर भी क्या है? इंटेंसिव वेरिएबल है। कोई डाउट है इस कंसेप्ट में तो आप पूछ सकते हो। एक्सटेंसिव और इंटेंसिव के फर्क में अगर तुम्हें कोई डाउट है तो पूछो। तो एक्सटेंसिव वो होते हैं जो साइज पर डिपेंड करते हैं, इंटेंसिव वो होते हैं जिनको साइज से कोई मतलब नहीं है। कोई डाउट है? हर्ष, प्रवीर, आशीष भाई, हेतल, ऋषिता, कोई डाउट है तो पूछो कि इंटेंसिव एक्सटेंसिव में कोई डाउट है तो पूछो।
No sir.
क्लियर हुआ? नेहल, कोई डाउट है तो पूछो, और कोई डाउट नहीं है तो फिर क्लियर है, ठीक है। देखो अब तुम एक बात समझना, एक चीज तुम समझना, ठीक है। ये हो गया अपना टॉपिक हो गया। अब एक कंसेप्ट मैं तुम्हें पढ़ा रहा हूं। देखो मान लो कि ये पीवी कर्व है और ये पॉइंट नंबर वन है और ये पॉइंट नंबर टू है। तो मान लो पॉइंट नंबर वन से पॉइंट नंबर टू तक मान लो मुझे गैस पे कोई प्रोसेस करनी है, तो एक बार मैंने कोई प्रोसेस करी तो उसका ग्राफ ऐसा आया, एक प्रोसेस मैंने करी तो उसका ग्राफ ऐसा आया, एक और प्रोसेस करी मैंने उसका ग्राफ ऐसा आया। तो आपको बताना है कि इन तीनों में से किसमें ज्यादा वर्क हुआ, W1, W2, W3। तो आपको क्या बताना है कि इन तीनों में से किसमें सबसे ज्यादा वर्क हुआ। तो अगर तुम नहीं भूल गए हो, याद है वर्क कैसे निकालते हैं, तो अगर आपका ये P है, ये V है और ये ग्राफ है, तो वर्क क्या होता है, ये नीचे वाला एरिया होता है। तुम ध्यान से देखो, अगर मैं पूछूं कि बताओ इन तीनों में से कौन सा बड़ा होगा, तो अगर आप W1 निकालोगे तो खाली आपको कौन सा एरिया लेना है, ये वाला एरिया लेना है। लेकिन अगर आप W2 निकालोगे तो आपको फिर ये वाला एरिया भी इंक्लूड करना पड़ेगा, और अगर आप W3 निकालोगे तो फिर आपको ऊपर वाला एरिया भी इंक्लूड करना पड़ेगा, क्योंकि W3 का ग्राफ कैसा है ऐसा, तो वर्क क्या होता है, ये नीचे वाला पूरा एरिया। तो एक बात तो पक्की कि W3 will be greater than W2 will be greater than W1। किसी को इसमें कोई डाउट तो पूछो, because work is area under PV curve. तो आपका जो ग्राफ होता है ना, उसके नीचे वाला जो एरिया होता है ना, ये वाला, ये होता है वर्क। तो आप खुद बताओ, W3 से बड़ा होगा, फिर W2, फिर कौन सा होगा W1। कोई डाउट तो नहीं है इसमें? कोई डाउट है हर्ष? कोई डाउट है वंश, विदुषी, कोई डाउट है इसमें? ऋषिता, पक्का तुम्हें क्लियर है ये टॉपिक कि कैसे W3 ज्यादा है, क्यों WT कम है, क्यों W1 सबसे कम है?
नो।
ठीक है, अब तुम मुझे एक बात बताओ। अगर मैं तुम्हें पूछूँ कि प्रोसेस वन में change in internal energy del U one है, प्रोसेस टू में change in internal energy del U two है, प्रोसेस थ्री में change in internal energy del U three है। लेकिन तुम ध्यान से देखो, चाहे तुम प्रोसेस नंबर वन करो तो प्रोसेस नंबर वन में मान लो इनिशियल टेम्परेचर टी वन है, फाइनल टेम्परेचर टी टू है, तो प्रोसेस नंबर टू में भी तो ऐसा ही है। प्रोसेस नंबर टू भी चालू हो रही तो टेम्परेचर कितना है टी वन, और प्रोसेस नंबर टू जब खत्म हो रही है टेम्परेचर कितना है टी टू। और तुम प्रोसेस नंबर थ्री देखो तो जब तीसरी प्रोसेस चालू हो रही मतलब ऊपर ही ऊपर वाला ग्राफ, तब भी शुरुआत में टेम्परेचर कितना है टी वन और बाद में कितना है टी टू। तो तीनों में आपका इंटरनल एनर्जी बराबर चेंज करेगा। क्यों? क्योंकि तीनों प्रोसेस में शुरुआत वाला टेम्परेचर और फाइनल टेम्परेचर क्या है सेम। तो मैं मानता हूँ कि तीसरे में वर्क ज्यादा है, लेकिन डेल you one तीनों में क्या होगा, डेल you one तीनों में क्या होगा सेम। तो डेल क्यू का फॉर्मूला याद है, first law, del U plus del W. तो अगर मैं पूछूँ कि बताओ इन तीनों प्रोसेस में सबसे ज्यादा हीट किसमें सप्लाई हुई, तो तीनों में डेल यू तो सेम है, प्रोसेस थ्री का वर्क सबसे ज्यादा है, तो प्रोसेस नंबर थ्री में हीट भी सबसे ज्यादा सप्लाई होगी। आया तुम्हें समझ में ऐसे क्वेश्चन हम कैसे करते हैं? कोई डाउट है तो पूछो। जो नेक्स्ट क्लास में तुम्हारा सेकंड लॉ ऑफ थर्मो और काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस चालू हो जाएगा, है ना। इस वीक अपना थर्मो खत्म होके ऑसिलेशन वेव्स में मैं पहुँच जाऊँगा। कोई डाउट है तो पूछो।
डेल you one वाला वापस बताना।
हाँ वापस बता देता हूँ। तुम्हें यू पता करना है ना, यू देखो एक सेकंड वापस देखो, इंटरनल एनर्जी का फॉर्मूला क्या होता है, N by two F R T. तो यू किस पर डिपेंड करता है, टी पे, क्योंकि कोई भी कंटेनर बंद है तो एन तो चेंज हो नहीं सकता, एफ चेंज हो नहीं सकता, आर चेंज हो नहीं सकता। तो अगर मैं तुम्हें बोलूं कि मेरे पास एक पीवी ग्राफ है प्रेशर वॉल्यूम का, ये पॉइंट वन है, यहाँ टेम्परेचर टी वन है, ये पॉइंट टू है, टी टू है। मान लो मैं एक बार गैस को ऐसे लेके गया, एक बार मैं गैस को ऐसे लेके गया, एक बार मैं गैस को सीधा लेके चला गया। तो इन तीनों प्रोसेस में तुम ध्यान से देखो, मान लो नीचे वाली प्रोसेस वन है, बीच वाली प्रोसेस टू है, ऊपर वाली प्रोसेस थ्री है। तो जब पहली प्रोसेस है ये चालू हो रही तो टेम्परेचर टी वन था, खत्म हो रही तो टेम्परेचर कितना है टी टू। जब प्रोसेस नंबर वन चालू हो रही थी टेम्परेचर कितना है टी वन, जब खत्म हो रही टेम्परेचर कितना है टी टू। तो पहली प्रोसेस में चेंज इन एनर्जी कितना हुआ, फाइनल इंटरनल एनर्जी क्या हो जाएगी N by two F R T two, initial कितना है N by two F R T one. उसी तरीके से प्रोसेस नंबर टू की बात करते हैं। तो प्रोसेस नंबर टू जब चालू हो रहा था तो टेम्परेचर टी वन था, प्रोसेस नंबर टू जब खत्म हो रहा था टेम्परेचर टी टू था। अब यहाँ पे भी यही इक्वेशन बनेगी N by two F R T two minus N by two F R T one, और सेम डेल you three भी होगा। तो इसलिए तीनों क्या हो गए, बराबर हो गए।
ठीक है? ओके तो देखो, एक तो यार मैंने तुम्हें शीट भेज रखी है फ़र्स्ट लॉ की, वो सॉल्व करो यार। आप सॉल्व नहीं करोगे तो कैसे करोगे एग्ज़ाम में? मुझे कोई आइडिया नहीं है। अगर तुम क्वेश्चन सॉल्व नहीं ये हिस्ट्री सिविक्स ज्योग्राफी थोड़ी है कि रट के चले गए, काम हो गया। नहीं होगा, है ना? बुरी मात पड़ेगी तुम्हारे सर पे। तो तुम्हें क्वेश्चन तो करने पड़ेंगे यार, तुम्हें कितना भी बुरा लगे। ओके चलो बाय यार।